नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है SonuNigam और आप देखना शुरू कर चुके हैं सेंटर फॉर सोशल स्टडीज़ की वीडियो। तो जो आपका politicalscience का अपडेटेड सिलेबस है उसी से रिलेटेड ये वीडियो है। जो चैप्टर नंबर थ्री है, जो आपका NewCenterOfPower अब बन गया है चैप्टर नंबर थ्री, उसमें आप पहले China, ईयू और ASEAN के बारे में पढ़ते थे, अब आपको ब्रिक्स वगैरह के बारे में भी पढ़ना पड़ेगा। ब्रिक्स की स्थापना दो हज़ार छह में होती है और रूस के नेतृत्व में ये, ये संगठन, ये एक केंद्र सत्ता का बनाया जाता है, जिसमें चार देश उस समय होते हैं और इसीलिए उसे उस समय ब्रिक के नाम से जाना जाता है। ब्रिक के नाम से दो हज़ार छह में जब इसकी स्थापना हुई थी तब उस नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसमें चार देश थे, बी से ब्राज़ील, आर से Russia, आई से INDIA और सी से China. तब इसमें एस नहीं जुड़ा था। दो हज़ार छह में इसकी स्थापना हुई थी तब इसे ब्रिक के नाम से जाना जाता था। दो हज़ार छह में इसकी स्थापना हुई और दो हज़ार नौ में यानी कि लगभग तीन साल बाद जो है इसकी पहली बैठक हुई थी और उस बैठक में साउथ अफ्रीका भी शामिल हुआ था और तब से जो है इसका नाम ब्रिक्स हो जाता है। कैसे हो जाता है ब्रिक्स? क्योंकि ब्रिक पहले था, फिर एस जुड़ा यानी कि साउथ अफ्रीका जुड़ा और ब्रिक्स हो जाता है। BRIC, B R I C S, BRICS हो जाता है दो हज़ार नौ के बाद से जब साउथ अफ्रीका इसमें जुड़ता है। अब साउथ अफ्रीका इसमें जुड़ने के बाद आप देखेंगे तो बी से ब्राजील, आर से Russia, आई से INDIA, सी से China और एस से साउथ अफ्रीका। तो दो हज़ार नौ के बाद से इसे जो है ब्रिक्स के नाम से जाना जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। मैं आपको ये जो अब, अब जो मटेरियल हमें प्रोवाइड कराया गया है सीबीएसई की तरफ से उससे बता रहा हूँ, उसी से मैं आपको पॉइंट्स बना के बता रहा हूँ। वो इंग्लिश में है, मैं आपको आ, उसमें अलग-अलग पॉइंट्स बना के आंसर किस तरह से लिखना है वो आपको बता रहा हूँ। तो जब दो हज़ार नौ और दो हज़ार नौ के बाद से प्रत्येक साल इसका एक सम्मेलन होता है, यानी हर साल एक सम्मेलन जरूर किया जाता है अलग-अलग देशों में जो इसके सदस्य देश हैं वहाँ जाके। तो अब तक इसके कुल ग्यारह सम्मेलन हो चुके हैं और ग्यारहवां सम्मेलन यानी जो आखिरी सम्मेलन था इसका वो दो हज़ार उन्नीस में पिछले साल ही ब्राज़ील में किया गया। अब जिस देश में होता है उस देश के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री इसको जो है चेयर करते हैं, इस, इसके मुखिया बनते हैं इस सम्मेलन के। तो उस समय ब्राज़ील के राष्ट्रपति, जो अभी भी ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं वो जार बोल्सोनारो हैं और जार बोल्सोनारो ने ही दो हज़ार उन्नीस में इसकी अध्यक्षता की। अब ब्रिक्स के उद्देश्य क्या हैं, क्यों जो है ब्रिक्स बनाया गया था? तो ब्रिक्स बनाने के जो उद्देश्य हैं, जो इंग्लिश में तो एक लाइन लिखी हुई है, मैं आपको तो इसलिए मैं आपको तीन पॉइंट में बताऊंगा। पहला ये कि जो सदस्य देश हैं वो आपस में आर्थिक लाभ कमाने के लिए एक दूसरे का सहयोग करेंगे। कहने का मतलब क्या है कि जो पांचों देश हैं वो एक दूसरे की अर्थव्यवस्था को एक दूसरे के लिए खोलेंगे। मतलब आसान भाषा में ये कहने का मतलब है कि आप अपनी अर्थव्यवस्था को हमारे प्रोडक्ट के लिए खोल दीजिए, हम अपना प्रोडक्ट आपके देश में बेचेंगे, आप अपना प्रोडक्ट हमारे देश में बेचिए और किसी भी तरह के आप बाधा उत्पन्न नहीं करेंगे। इससे क्या होगा, पांचों देश हैं उनको लाभ मिलेगा। तो एक दूसरे की अर्थव्यवस्था को खोलना एक दूसरे के लिए, पांचों देश मिलकर ये काम करेंगे आपस में। तो इससे क्या होगा, लाभ बढ़ेगा और एक दूसरे को सहयोग करेंगे आर्थिक लाभ कमाने में। दूसरा है इसके सदस्य देश की जो आर्थिक मुद्दों पर जो व्यवहार है वो समानता का होगा, यानी आर्थिक मुद्दे पे सदस्य देश आपसी समानता रखेंगे, टैरिफ में कमी लाएंगे। कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई INDIA जो है उसकी China से बनती नहीं है तो China को जो है कहेंगे कि आपके प्रोडक्ट पे तो हम दस परसेंट का टैक्स लगाएंगे और Russia पे बोल देंगे कि नहीं नहीं आपके प्रोडक्ट पे हम एक परसेंट का टैक्स लगाएंगे, तो ये नहीं चलेगा। हमको एक दूसरे के साथ समानता का व्यवहार करना है आर्थिक तौर पर, आर्थिक नीति के ये, ये आपका दूसरा पॉइंट होता है। तीसरा पॉइंट क्या है कि सदस्य देश की जो आंतरिक नीतियां हैं उसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे, यानी कि देश के अंदर की जो नीति है किसी भी घरेलू राजनीति में कोई भी देश इंटरवेंशन नहीं करेगा, उसके देश में जो भी प्रॉब्लम चल रही है उसमें वो हस्तक्षेप नहीं करेगा। ये आएगा तीसरा पॉइंट, ये तीसरा उद्देश्य था। ये समझौते हुए थे। अब हम क्यों जो है अपने सिलेबस में से पढ़ रहे हैं कि ब्रिक्स जो है एक नया केंद्र, सत्ता का नया केंद्र के रूप में उभर रहा है, तो इसके पीछे कुछ पॉइंट्स हैं जो हमको जानने चाहिए कि क्यों ये इतना महत्वपूर्ण हो गया है। पहली बात तो ये कि चीन जो है, जो इसका सदस्य देश है, वो दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। भारत पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और रूस जो है वो ग्यारहवीं दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। तो आप देखिए इसमें से तीन देश जो हैं वो टॉप फिफ्टीन में आ रहे हैं। इसके अलावा ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका भी दुनिया की जो उभरती हुई अर्थव्यवस्था के तौर पे देखे जा रहे हैं। इसके अलावा भारत, चीन और रूस के पास परमाणु हथियार हैं, इसलिए भी महत्वपूर्ण है ये संगठन। और उसके अलावा रूस और चीन जो है वो यूएन में वीटोधारी देश हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जो आपको ब्रिक्स को बहुत महत्वपूर्ण बना देता है और सत्ता के नए केंद्र के रूप में उभारता है। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। इसको शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अन्य नए छात्रों तक भी इसे पहुंचाएं। धन्यवाद।